दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। और आज है 8 मई 2020। महत्वपूर्ण परीक्षाओं से जुड़ी खबरें और करंट अफेयर्स देखेंगे। तो लेट्स क्रैक UP exams ये चैनल का नया नाम है और UP Exams मतलब कि यूपी की जितनी भी परीक्षाएँ होती हैं सब की तैयारी, कंप्लीट तैयारी इस एक मंच पे आपको कराई जाएगी। इसके अलावा सब्सक्रिप्शंस के भी ऑप्शन मौजूद हैं, आपको एक्स्ट्रा चीज़ें, पीडीएफ हो गया, क्वेश्चन आंसर हो गया, टेस्ट हो गए और आपकी प्रॉब्लम सल्यूशन, बहुत सारी चीज़ें जो आपको एक्स्ट्रा मिलेंगी वो उसके लिए सब्सक्रिप्शन आप ले सकते हैं, जिसके बारे में वीडियो के अंत में मैं बताऊंगा। तो टॉप एजुकेटर के माध्यम से यहाँ क्वालिटी कंटेंट्स आपको उपलब्ध कराए जाएंगे, तो इसलिए हर मायने में ये उचित प्लेटफॉर्म है आपके लिए। और सबसे बड़ी बात है कि मॉडिफिकेशन होता रहता है, ठीक है। आप देखेंगे कि एजुकेटर्स अगर ठीक नहीं है तो उनको चेंज भी किया जाता है। तो प्लेटफॉर्म बहुत ही आपके लिए काम करता है, सबसे बड़ी बात यह है। और कोई प्रॉब्लम होने पे आप अवश्य कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। परीक्षाओं की बात करें तो अभी सब कुछ लॉकडाउन है, तो लॉकडाउन में बहुत ज़्यादा अपडेट भी नहीं मिल पा रही, क्योंकि जिनसे जानकारी दी जाती है वो भी ऑफिस नहीं जा रहे हैं या यदा कदा जा रहे हैं। तो इस समय वह दौर नहीं है जिसमें हम आपको कोई सटीक सूचना दें और वो हो ही जाए, क्योंकि सब कुछ लॉकडाउन के अधीन चल रहा है। एक बात है कि अधियाचन और पदों के मामले में सरकार बहुत ज़्यादा गंभीर है। इसको लेकर एक कल लेटर जारी हुआ था जिसमें विभिन्न, चाहे आयोग हो, यूपी ट्रिपल एस सी हो, अन्य विभागों में भी जल्द से जल्द विभागों से कहा गया है कि जो वहाँ खाली पद हैं उनको भेजा जाए, उनको परीक्षाओं से भरा जाएगा। तो रोजगार के प्रति सरकार जग रही है, इसका मतलब है कि आने वाले समय में जितने भी वैकेंसीज हैं, हमने आपको बताया था कि यूपी पीसीएस में आपकी हज़ार के आसपास वैकेंसी रहेगी, अभी नहीं है, भले धीरे धीरे बढ़ के वो हो जाएगी। तो उस ओर जो है दिशा में बढ़ भी रही है गवर्नमेंट। फिलहाल ये देखने वाली बात होगी कि आपकी परीक्षा कब होती है। तो 20 मई के बाद UPSC 20 मई को रिलीज़ करेगा, 20 मई के बाद एक नोटिस, उसके बाद उसी चीज़ को UPPSC भी फॉलो करेगा, अन्य आयोग भी उसको फॉलो करेंगे। इसके लिए व्यापक दिशा निर्देश भी सरकार द्वारा जारी किए गए हैं। अब चलिए आज के करंट अफेयर्स पे बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे आज का दिन के बारे में। तो 8 मई को विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। आपको लाल कलर में इस तरह का जो चिन्ह देखेगा वो रेड क्रॉस का ही चिन्ह है, ठीक है। विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। किस लिए मनाया जाता है? क्योंकि 8 मई 1828 में रेड क्रॉस के संस्थापक जॉन हेनरी डिनैंड का जन्म हुआ था। स्विट्जरलैंड के थे ये, और इन्हीं के प्रयासों के फलस्वरूप जो विश्व रेड क्रॉस, अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस सोसाइटी है उसकी स्थापना हुई थी। उसके संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। और हेनरी डेनेंट को ही पहला नोबेल पुरस्कार शांति का प्राप्त हुआ था, जानना महत्वपूर्ण है आपके लिए। इनकी पुस्तक का नाम था ए मेमोरी ऑफ सोल्फेरिनो। देखिए, जब दरअसल अगर एक कहानी की बात करें, कहानी के माध्यम से समझाने की बात करें तो दरअसल ये एक उद्योगपति थे, बिजनेसमैन थे हेनरी डुनांट। इनका जन्म स्विट्जरलैंड में हुआ था। तो उद्योग की स्थापना के लिए ये लगभग अठारह सौ उनसठ में फ्रांस के सम्राट नेपोलियन तृतीय की तलाश में गए थे। उस समय अल्जीरिया में फ्रांस का कब्जा था, तो डिनेंट ने सोचा कि इनसे बात करके अल्जीरिया में कहीं हम अपना व्यापारिक प्रतिष्ठान खोलेंगे तो उसके लिए नेपोलियन हमारी कुछ मदद करेंगे। लेकिन किसी कारणवश बहुत प्रयास के बावजूद भी नेपोलियन से मिल नहीं पाते हैं। इसके बाद निराश होकर ये इटली चले जाते हैं। इटली में उस समय सोल्फेरिनो का युद्ध हो, हो चालू रहता है और उस सोल्फेरिनो के युद्ध को इन्होंने अपनी आंखों से देखा। उसमें लगभग 40 से पचास हजार सैनिक या तो मर गए या तो घायल हुए या तो बुरी अवस्था में देखा इन्होंने, और उसी का वर्णन इन्होंने इस पुस्तक में किया है, ए मेमोरी ऑफ सल्फेरिनो। चूंकि इन्होंने कष्ट में देखा लोगों को तो इनसे इन रहा नहीं गया, इन्होंने सोचा कि इनकी मदद की जाए, तो इसके लिए इन्होंने स्वयं सेवकों का एक समूह गठित किया, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स इन्होंने बनाया, और जो उस समय घायल थे, जिनका उपचार किया जाना था, जो भूखे थे उनको भोजन, ठीक इस तरह से, और उनके परिवार वालों को चिट्ठी लिख करके उनकी हाल खबर देना, तो ये सब काम किया इन्होंने। बाद में जो इन्होंने वर्णन किया इस घटना का, अगर कोई भी पढ़ेगा तो उसकी, उसका हृदय कांप जाएगा कि किस तरह से युद्ध हुआ करते थे। इन, इन्होंने बताया है कि किस तरह से लोगों के हाथ पांव कटे होते थे और वो दर्द से कराहते थे। तो ये सभी इस किताब में ए मेमोरी ऑफ सल्फेरिनो में इसका जो है उल्लेख है। इन्होंने काफ़ी चिंता व्यक्त की थी और एक अंतर्राष्ट्रीय सोसाइटी की स्थापना के विचार के बारे में इन्होंने इसमें लिखा था। बहुत जल्द, लगभग एक वर्ष बाद ही इस बुक के लिखने के, जिनेवा में एक सम्मेलन होता है और जिनेवा पब्लिक वेलफेयर सोसाइटी और हेनरी डेनांट, इन दोनों के मिलन से एक अंतर्राष्ट्रीय सोसाइटी की स्थापना हो जाती है, जिसका नाम अंतर्राष्ट्रीय red cross society, international community of red cross है। अठारह में इसकी स्थापना हुई। सशस्त्र हिंसा और युद्ध में पीड़ित लोग हुए, युद्धबंदी हो गए, इनकी सहायता करना, इनके लिए नियम कानून बनाना, ये इसका लक्ष्य था।
इसी के प्रयासों से जिनेवा में बहुत सारे कन्वेंशनों के बाद उन्नीस सौ उनचास में जिनेवा कन्वेंशन लागू हुआ, जो कि कई संधियां, कई समझौतों का एक समूह था और उन्नीस सौ उनचास में लागू हुआ। अभी आपने सुना था जब भारत पाकिस्तान का अभी तनाव चल रहा था तो मिग 21 जो भारत का उस तरफ गिर गया था पाकिस्तान के हिस्से में और हमारे यहाँ का एक पायलट, फाइटर पायलट पकड़ा गया था। तो जो जिनेवा कन्वेंशन था उस समझौते के तहत लोगों ने कहा था कि उसको छोड़ना पड़ेगा पाकिस्तान को। उस समय चर्चा में आया था ये जिनेवा कन्वेंशन, तो इसी से संबंधित है। इसमें international committee of red cross का काफ़ी योगदान है। अठारह से लेकर के इसकी स्थापना के बाद से लेकर के अठारह सौ उनचास तक ये सिलसिला चला कि युद्धबंदियों के लिए कुछ नियम बनाए जाएं और यह नियम पूरे विश्व में सभी देशों को पर लागू हैं, उनको यह नियम फॉलो करना ही पड़ता है, ठीक है ना। तो इतनी बातें आप इसके बारे में याद रखें। एक बात और है कि 1901 में हमने आपको बताया कि हेनरी डेनेंट का को जो है पहला नोबेल पुरस्कार शांति का प्राप्त हुआ। इसके अलावा इस संगठन को अर्थात international committee of red cross को, जिसको रेड क्रॉस भी कहते हैं संक्षिप्त में, तीन बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है। 1917, 1944 और उन्नीस में इस संस्था को तीन बार नोबेल का शांति पुरस्कार मिल चुका है, ठीक है ना। और इसका मुख्यालय याद रखिएगा कि जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। अठारह में इसकी स्थापना हुई थी। विशाखापट्टनम की बात करें तो कल चर्चा में आया सात मई को, क्या हुआ यहाँ पे एलजी पॉलीमर प्लांट है, किसका है? साउथ कोरिया में एक कंपनी है एलजी कैम। पहले हालांकि इस पॉलीमर प्लांट का की स्थापना भारत में भारत में ही की गई थी, ठीक है ना, हिंदुस्तान पॉलीमर प्लांट के रूप में की गई थी। बाद में इसका साउथ कोरिया की कंपनी एलजी कैम ने अधिग्रहण कर लिया था, तो एलजी पॉलीमर प्लांट के नाम से ये जाना, एलजी पॉलीमर इंडिया लिमिटेड के रूप में जाना जाता है और ये प्लास्टिक का उत्पादन करता था। कोविड नाइन्टीन के कारण ये कई दिनों से बंद चल रहा था। इसमें अचानक गैस रिसाव हो गया। गैस रिसाव के कारण काफ़ी लोग मारे गए, काफ़ी लोग गंभीर रूप से घायल हैं। दरअसल इसमें से स्टीरीन नामक गैस, जो कि प्लास्टिक के जो कारखाने हैं उसमें प्रयोग होता है इसका, तो स्टीरीन वैसे तो विषैली गैस नहीं होती है, लेकिन यदि सांस के मार्ग में यदि प्रवेश कर जाए तो जानलेवा साबित हो जाती है। और यही यही हुआ भी यहाँ पे। लगभग पाँच किलोमीटर के दायरे में इसने अपना प्रभाव दिखाया। काफ़ी लोग इसमें जख्मी हैं और हम लोग भी ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि सब सुरक्षित बच जाएं जितने लोग घायल हैं। एक बच्चा भी उसकी मृत्यु भी हुई है उसमें, तो 10-11 लोग, कल की खबर थी कि 10-11 लोग मृत हो गए हैं और काफ़ी अभी रिपोर्ट्स आनी बाकी हैं क्या हुआ, तो काफ़ी कुछ आधिकारिक भी नहीं आ पाता इतनी जल्दी। वो देखने वाली बात होगी कितना इसने असर दिखाया है। तो स्टीरीन गैस, ये पूछा जा सकता है कि स्टीरीन गैस कौन सी गैस? स्टीरीन गैस जो कि कृत्रिम रबड़ के निर्माण में प्रयोग होता है इसका, ठीक है ना। विशाखापट्टनम आपको पता है, हम कई बार दिखाएं आपको, आंध्र प्रदेश में है, समुद्र तट है। विशाखापट्टनम एक पोर्ट है, बंदरगाह है, यहीं पर डॉल्फिन नोज भी स्थित है। Lost at home, lost at home क्या है दोस्तों? तो एक रिपोर्ट है, तो रिपोर्ट वगैरह पूछा जाएगा किसकी रिपोर्ट है? यूनिसेफ की रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में ये बात यूनिसेफ ने कही है कि 2019 में लगभग 19 मिलियन बच्चे संघर्ष और हिंसा के कारण अपने ही देशों में विस्थापन में जी रहे हैं, जो कि अब तक के आंकड़ों में सर्वाधिक है, अर्थात 2019 में कितने? 19 मिलियन बच्चे। लॉस्ट एट होम, घर में ही खो जाना इसको कहते हैं हिंदी में। तो यूनिसेफ की एक रिपोर्ट है, ठीक। यूनिसेफ के बारे में हमने आपको कई बार बताया है। यूनिसेफ क्या है? संयुक्त राष्ट्र बाल कोष है, जिसको कि पहले international children, United Nation International Children Emergency Fund कहा जाता था। 11 दिसंबर 1946 को इसकी स्थापना हुई थी। जो द्वितीय विश्व युद्ध से प्रभावित लोग थे, जो बच्चे थे, जो अन्य लोग थे, उनकी सहायता के लिए, विशेषकर बच्चों की सहायता के लिए इसका, इस, इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन अस्थायी थी ये। बाद में उन्नीस सौ तिरपन में इसको स्थायी कर दिया गया। इसका मुख्यालय दोस्तों न्यूयॉर्क में है और इसका उन्नीस सौ तिरपन में जो नया नाम रखा गया संयुक्त राष्ट्र बाल कोष रखा गया, ठीक है। तो इसको अस्थायी कर दिया गया और अभी वो, अभी भी वो महिलाओं और बच्चों के प्रगति के लिए, उनके स्वास्थ्य, उनकी सुरक्षा के लिए कार्य करता है तमाम देशों में। यूनिसेफ, यूनिसेफ का मुख्यालय हमने बताया न्यूयॉर्क में स्थित है, इसका भी मुख्यालय। तो अगला है Vijayant at Kargil, Vijayant at Kargil the life of a Kargil hero. ये 22 वर्ष के मात्र थे विजयंत और काफी इन्होंने वीरता दिखाई थी कारगिल के युद्ध में, शहीद हो गए थे। इनके पिता कर्नल वी एन थापर ने ये पुस्तक लिखी है इनके विषय में, ठीक है। तो ये पूछा जा सकता है विजयंत एट कारगिल, जो कारगिल एक फिल्म बनी थी उसमें भी इनका किरदार काफ़ी अच्छा दिखाया गया था, दमदार किरदार दिखाया गया था। सुरक्षित दादा दादी व नाना नानी अभियान, ये अभियान जो है चूँकि कोविड नाइन्टीन की वजह से वरिष्ठ नागरिकों को ज़्यादा खतरा है, तो नीति आयोग ने पीरामल फाउंडेशन, जो कि 2006 में स्थापित हुआ था मुंबई में, एक एनजीओ है, इसके द्वारा मतलब इसकी सहायता से वरिष्ठ नागरिकों हेतु ये अभियान चलाया है, जागरूकता अभियान है एक प्रकार का। तो नीति आयोग सम्मिलित है तो इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है। डीप, हालांकि बाद में कोविड नाइन्टीन मैंने आपको बताया कि जब समाप्त होगा तो कोविड नाइन्टीन संबंधित जितने भी प्रमुख संगठन हैं उनसे संबंधित जो भी सूचनाएं हैं, तथ्य हैं, वो मैं आपको जरूर दूंगा। डीपीएस नेगी ये श्रम ब्यूरो के महानिदेशक नियुक्त हुए हैं, तो नियुक्ति वगैरह पूछी जाती है, ये पूछा जा सकता है। श्रम व रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत आता है श्रम ब्यूरो, तो डीपीएस नेगी महानिदेशक इसके नियुक्त हुए हैं। मुस्तफ़ा अल कदीमी इराक के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, बने हैं। क्या नाम है? मुस्तफ़ा अल कदीमी। भारत, भारत में क्या ऐसी नई चीज हुई तो अल्कोहल युक्त सैनिटाइजर के निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया, क्योंकि सैनिटाइजर की बहुत ज्यादा डिमांड है भारत में इस समय, तो निर्यात पर भारत को प्रतिबंध लगाना पड़ा। ये महत्वपूर्ण है, पूछा जा सकता है। अधीर रंजन चौधरी ये दोबारा लोक लेखा समिति के अध्यक्ष नियुक्त हो गए, इसके पहले भी थे, कार्यकाल समाप्त हुआ एक वर्ष के लिए। आपको पता है कि इसमें जो है, जो लोक लेखा समिति का कार्यकाल जो है एक वर्ष का होता है, तो प्रत्येक वर्ष बदलना पड़ता है। तो इसमें आपको पता है पंद्रह जो होते हैं लोकसभा सदस्य होते हैं, सात राज्यसभा सदस्य होते हैं, और जो अध्यक्ष की नियुक्ति होती है लोक लेखा समिति की, वो परंपरागत रूप से जो विपक्ष का नेता होता है लोकसभा में, वो इसका अध्यक्ष नियुक्त किया जाता है। किसके द्वारा? लोकसभा स्पीकर के द्वारा। ठीक। आपको पता है जो कैग अपनी रिपोर्ट संसद के पटल पर रखता है, उस रिपोर्ट की जांच यही समिति करती है। ठीक है, और जब पैसा खर्च हो जाता है विभिन्न विभागों में सरकार के द्वारा, तो उस खर्चे के बारे में जो विवरण है उनकी जांच ये करती है लोक लेखा समिति। ला, लॉन्ग मार्च फाइव बी ये चीन का सबसे बड़ा रॉकेट वाहक है, वाहक रॉकेट है, लॉन्च हुआ है। तो इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है कि चीन ने अपना सबसे बड़ा वाहक रॉकेट कौन सा लॉन्च किया, तो लॉन्ग मार्च फाइव बी इसके पहली, इसका पहला प्रक्षेपण था, सफल प्रक्षेपण था। तो पूछा दो तीन, दो तीन तरीके से पूछा जा सकता है कि लॉन्ग मार्च फाइव बी क्या है, ठीक, तो किसी भी तरीके पूछे आपको याद रहना चाहिए। वंदे भारत मिशन, वंदे भारत मिशन एक तो ट्रेन है, ठीक है, लेकिन वंदे भारत मिशन की बात यहाँ पे हो रही है। खाड़ी व अन्य देशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने हेतु नागरिक विमानों व नौसैनिक जहाजों द्वारा ये चलाया जाने वाला अभियान है जो खाड़ी व अन्य देशों में चिकित्सा कारणों या अन्य कारणों से फंसे भारतीय हैं उनको वापस लाने हेतु भारत का जो नागरिक विमान है और नौसैनिक जहाज है उनका प्रयोग करके ये अभियान चलाया जाएगा हजारों भारतीयों को वापस ले आने का। ठीक है, तो वंदे भारत मिशन इस मिशन का नाम दिया गया है। तो आज के लिए करंट अफेयर्स के ये महत्वपूर्ण टॉपिक्स थे। आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं।
और अगर आपने लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड न किया हो Unacademy लर्निंग ऐप, तो इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर कोई भी विषय किसी भी एजुकेटर को आप सर्च करेंगे, कोई टॉपिक सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा। आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं, या फिर चाहें तो Subscription लेकर के पढ़ाई कर सकते हैं। Subscription आपको एक मंथ से लेकर के दो साल तक के उपलब्ध हैं, अर्थात एक साल एक महीने से लेकर आप दो साल तक का एडमिशन ले सकते हैं। प्रशुल्क कुछ उसमें लगेगा, जो भी Subscription चार्जेस हैं देकर पढ़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं, रेफरल कोड है UD10 मेरा, ये यूज़ करते हैं तो किसी भी कोर्स में आपको छूट मिल जाएगी। ठीक है, तो इसको अवश्य अगर आपको ज्वाइन करना है तो UD10 referral code अवश्य यूज़ करिएगा। ठीक है ना, तो 12 महीने का कोर्स में जैसे सात हज़ार रुपये आपका लग रहा है, तो 24 महीने कोर्स में उसी कोर्स में इक्यानवे सौ रुपये लगेंगे। तो आपका दो वर्ष का जो फ़ी रहेगी वो कम पड़ रही है, तो आप चाहें तो दो साल के लिए Subscription ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से, तब तक आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा कहीं ना कहीं। ठीक है, तो UD10 आप याद रखिएगा रेफरल कोड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।